आज मैं आपके साथ शेयर करने जारी हूँ ऐसे चार फेस पैक जिसका इस्तमाल करने से आपकी तवचा सर्दी के दौरान स्वस्त और चमकदार बनी रहेगी सर्दीयों में अक्सर हम अपने स्वस्त के साथ साथ अपनी तवचा को भी स्वस्त रखने की कोशिश करते हैं कई लोग सर्दीयों में अलग-अलग फेस पैक ट्राय करते हैं जिससे की तवचा को स्वस्त और चमकदार बनाए रखें लेकिन क्या आप जानते हैं कि ठंड के दोरान आपको किस तरह के फेस पैक का इस्तमाल करना चाहिए। कि कई लोग ऐसे हैं जिन्हें इस बारे में जानकारी नहीं होगी और वो किसी भी तरह के फेस पैक को आसानी से इस्तमाल कर लेते हैं जबकि सरदी के दोरान आपकी परेशान होने की जरूवत नहीं है क्योंकि मैं आपके लेकर आई हूँ चार ऐसे फेस पैक जिससे आप सर्दियों में अपनी त्वचा को चमकदार और तंदुरुस बना सकते हैं पहला फेस पैक है गाजर और शेहद से बना फेस पैक कैरट फेस पैक गाजर भी शेहद की तरह हमारे स्वास्थ और त्वचा के लिए बहुत फादेमंद होता है गाजर और शेहद से बना पेस्ट आपकी तुचा की चमक को बढ़ाता है और लंबे समय तक आपकी तुचा में नमी बनाये रखता है इस पैक के लिए आप गाजर को अच्छी तरह से पीस ले और इसमें शेहद और गुलाब जल मिला ले इसके बाद आप इस मिश्रन को आसानी से अपनी तुचा पर लगा सकते हैं और बीस मिनट के बाद हलके गुर्गने पानी से से धूले आप हफ़ते में दो से तीन बार इस फेस पैक को लगा सकते हैं और कुछ ही दिनों में आपको इसका सकारात्मक परिणाम नजर आने लगेगा दूसरा फेस पैक है पपाया फेस पैक पपीता सदियों से तुचा के लिए फायदमन और असरदार विकल्प के रूप में हमारे सामने हैं ये हमारी तुचा को स्वस्त रखने के साथ तुचा की रंगत में भी सुधार करने का काम करता है ये आपकी बढ़ती उम्र के लक्षन जैसे जुरियों को कम करने में आपकी मदद करता है इसको आसानी से बनाने के लिए पपीते को कच्चे दूद के साथ अच्छे तरह से मिक्स कर लें अब आप इस मिश्रन को अपने चेहरे पर लगा लें इस पैक को लगाने के करीब 20 मिनट के बाद अपनी तवचा को गुन-गुने पानी की मदद से धोलें इस पैक को भी आप हफ़ते में 2-3 बार इस्तिमाल कर सकते हैं इससे आपकी तवचा बहुत चमकदार और तंदुरुस्त हो जाएगी तीसरा फेस पैक है एवचाडो और शेहद से बना फेस पैक शेहद हमारे स्वास्त के लिए कितना फाइदेमंद होता है ये तो आप सभी जानते हैं ऐसे ही ये हमाई तवचा के लिए भी असरदार्द होता है जो तवचा को किसी भी नुकसान से बचाने में हमारी मदद करता है एवचाडो भी जितना हमारे स्वास्त के लिए अच्छा होता है ऐसे ही हमाई तवचा के लिए भी फाइदेमंद होता है एवचाडो में B-keratin और Lecithin होता है जो तवचा को नमी प्रदान करता है आपकी तुचा पर लंबे समय तक नमी बरकरार रह सकती है। इस face pack को तेयार करने के लिए आप avocado को अच्छी तरह से पीस ले और इस मिश्रन में आप शहद गुलाब जल को शामिल करें। अब आप इसे अपनी तुचा पर लगा सकते हैं और बीस मिश्रन के बाद हलके गुर्गने पानी से दो सकते हैं। इस face pack को भी आप हफते में दो से तीन बार इस्तिमाल कर सकते हैं। चौथा face pack है कौफी से बना face pack। कौफी तुचा के लिए अच्छी मानी जाती है। कौफी का pack तुचा पर नेमत रूप से लगाने से आप मुहा से और दाग धब्भों को दूर कर सकते हैं। इसके साथ ही ये आपके चेहरे की रंगत को सुधार्णी में काम्याब होता है। इस pack को आप हफ्ते में एक से दो बार लगा सकते हैं और करीब 20 मिशन के बाद गुनगुने पानी से धो सकते हैं। इसको बनाने के लिए आप कॉफी, शहद और कोको पॉडर को अच्छी तरह से मिक्स कर ले। तीनों की quantity समान रखें। अब इस मिशन को आप अच्छी तरह से मिक्स करके अपनी तवचा पर लगा ले। और 20 मिनट के बाद हलके गुनगुने पानी से धोले। अगर आप सर्दियों में इन में से किसी भी फेस पैक का नियमत तरीके से इस्तिमाल करेंगे तो लंबे समय तक आपकी तुचा स्वस्थ और चमकदार रहेगी। So guys, उमीद करती हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो, अगर आई है तो प्लीज मेरे चानल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, थांक्स फर वाचेंग।